So hey guys welcome to video दोस्तों, आज के कल कमेंट सर बताइए कि अगर मेरा sim postapid हो जाए तो क्या करना पड़ेगा, मतलब कैसे सावधान निकलेगा। दोस्तों इस Video में पूरी जानकारी देने वाला हूं, तो Video में एंड तक बनी रहेगा। Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों काफ़ी ज़्यादा मात्रा में अगर किसी का sim postapid हो जाता तो इंस्टाग्राम पे मैसेज आता सर इस Video को देखो गाइज और पूरा अच्छे से समझो कि मैं क्या क्या बता रहा हूँ, क्योंकि जब इतना सारा चैट करोगे इंस्टाग्राम पे आके, मतलब थोड़ा लोगों को हेल्प कर देता हूँ, पर यार ज़्यादा लोग मतलब रहते तो परेशान हो जाते हैं, थोड़ा लेट रिप्लाई, क्योंकि मुझे भी ऑफिस रहता है, काम रहता है। तो गाइस सबसे पहले अगर कोई भी सिम है आपका postapid हो जाता है तो मान लीजिए आपका उसमें तीन महीने का रिचार्ज है, चार महीने का रिचार्ज है, चाहे बारह महीने का रिचार्ज है, उनसे मतलब नहीं है। अगर ये अगर postapid हो जाता है तो आपका ये रिचार्ज वैलिड नहीं होता है, सारा खत्म हो जाता है। तो गाइज अब इसमें ऑप्शन क्या आता है कि हमें preapid कराना है तो कैसे करा सकते हैं। तो गाइज preapid अगर कराना है तो अब तो रूल आ गया है कि अगर आपका एयरटेल का है, अगर ये अगर postapid होने के बाद से आप नब्बे दिन के बाद ही उसमें आप मतलब preapid करा सकते हो। दोस्तों ये रूल पहले नहीं था लेकिन अभी आ गया है। तो अगर आपको preapid कराना है तो क्या करना होगा, तो अगर आपको preapid कराना होगा तो आपको क्या करना है कि पोर्ट कराना होगा। पोर्ट का मतलब ये होता है गाइस, सही से बोल रहा हूँ, आप सुनने हो पूरा Video को देखो। पोर्ट कराना होगा तो पोर्ट किस में कराओगे आप, अगर आपका एयरटेल का सिम है दूसरे ऑपरेटर में कराओगे। अगर एयरटेल का सिम है तो वी आई में होगा, नहीं तो जियो में होगा, दो में से एक ही कंपनी, और कोई तो कंपनी है नहीं। मतलब सिंपली जो भी रहता है पोर्ट का मतलब होता है कि दूसरे कंपनी में हमें जाना है। तो गाइस गाइस आपको इसके लिए क्या करना होता है, तो इसके लिए आपको क्या करना होता है, पोर्टिंग कोड निकालना होता है। यूपीएससी नंबर होता है जो कि यूनिक पोर्टिंग कोड नंबर होता है। ये नंबर आप किसी के साथ शेयर मत करिए। सबसे पहले आप क्या करिए कि 1900 पे आपको मैसेज सेंड करना है, वन नाइन डबल जीरो पे, ध्यान रखो आप इस नंबर को। उसके बाद से गाइस आपको क्या करना है कि यहाँ पे कैपिटल लेटर में आपको क्या करना है कि अपने मैसेज में जाके पोर्ट लिखना है। पोर्ट लिखने के बाद से आपको यहाँ पे स्पेस दे देना है। उसके बाद से जो भी आपका वहाँ पे नंबर है उसको लिख देना है और नंबर लिखने के बाद से सेंड कर देना है। उधर से आपका जो आपको जो यूपीएससी नंबर मिलेगा वो 901 के नंबर से आपको एक मैसेज आएगा, वहाँ पे लिखा रहेगा यूनिक पोर्टिंग कोड, ऐसे यूपीएससी करके लिखा रहता है। तो आप सिंपल भाषा में समझ लेना। इसको लेके आपको क्या करना है, अगर आपका एयरटेल का सिम है तो जिसमें भी एयरटेल का है तो आपको क्या करना है, जियो वाले के पास चले जाना है, नहीं तो वीआई वाले के पास। अगर जियो का है तो आप वीआई के पास जा सकते हो और एयरटेल वाले के पास। अगर आपका जियो का है तो आप वीआई और एयरटेल वाले के पास जाओ। तो ये ऑप्शन रहता है। इसके बाद से अगर मान लीजिए कि कोई भी अगर आपका बिल जनरेट हो जाता है, अगर आप पंद्रह दिन बाद, तो उस बिल को भरना आपका कंपलसरी रहेगा। अगर आप वो नहीं भरोगे तो आपका सिम क्या हो जाएगा, बंद हो जाएगा। दो तीन बार आपको वो लोग अलर्ट करेंगे कि आप अपने सिम का बकाया भर दीजिए postapid का, नहीं तो हम आपका सिम बंद कर देंगे, ऐसा भी मैसेज देंगे। अगर आप वो नहीं करते तो आपका सिम बंद हो जाएगा। तो अगर बंद हो जाता तो क्या करना है, तो गाइस बंद हो जाता है तो आपको थर्टी डेज के अंदर या तो उस सिम को आप निकलवा लो। थर्टी डेज के बाद से उस सिम को आप समझ जाओ, भूल जाओ कि आपको थर्टी दिन के बाद से सिम नहीं मिल पाएगा, क्योंकि वो क्या होगा, कि वो मतलब दूसरे ऑपरेटर या किसी को भी मिल जाता है। वैसे तो बोलते हैं तीन मंथ लगता है, पर तीस दिन के बाद वो लोग देता नहीं है, मुझे पता है। तो आप इसको देख लेना। उसके बाद से गाइज़ और क्या है कि बिल अगर नहीं भरेंगे तो कुछ होगा तो गाइज़ बिल नहीं भरोगे तो कुछ नहीं होगा, बस सिम बंद हो जाएगा। लेकिन गाइज़ अगर मान लीजिए एयरटेल का सिम है और आपने यूज़ किया है और उसका तीन हज़ार बिल आ गया है और आपने उसको प्रीपेड नहीं कराया तो गाइज़ ये आपका पोस्टपेड एक्टिव रहेगा तो इसको इसमें आपको बिल भरना पड़ेगा क्योंकि इसमें थ्रेट भी करते हैं। तो ये सारी जानकारी मैंने आपको एक Video में दे दी। तो दोस्तों अगर ये Video नहीं देखा है तो आप देख लेना, सबसे पहले फुल Video बना के डाल दे रहा हूँ, तो आप इसको देख लेना। तो बताइए दोस्तों छोटी सी Video कैसे लगी, Video को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर चैनल को जरूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा।